और मुख्यमंत्री सजानो घटना लव एफियर ऐसे छोटे छोटे तुछ सब्दों का प्रयोग करके जनता का पश्रिम बंगाल की नागरी का अपुमान खत्वी आए और आज पश्रिम बंगाल की इस्तिती देखिए लोएन ओडर किस तरह से जर्मराई हुई है गली जो है पांच बच्चे मालदा के अंदर में क्रिकेट का गेन समझ करके उससे खेलते हैं और वो बं निकलता है जब वो फटता है तो पांच सो बच्चे घायल हो जाए यह बं बारूद बंदूख की फेक्ट्री और पश्रिम बंगाल में एक ही हमेसिम ही ऐसा है जो ग्रोथ पे है वो है बं बनाने का बारूद बनाने का बंदूख बनाने का है मेसिम और बड़ी बड़ी जो है बात मुख्यमंत्री जी करती हैं आप देखिए अभी बिजनेस एकोनोमी समिट हुआ पर आप कलपना करिए आज तक सोलर लाग करोण रुपय का इंवेस्टमेंट M.O.U. साइन हो चुका है लेकिन घर्टी में एक रुपय का काम नहीं हुआ मुझे बड़ा दुख के साथ कहना पड़ता है जब देश आजात हुआ पर्शिम बंगाल की एकोनोमी भारत के जीडिपी में 33% कंट्रिकुशन पर्शिम बंगाल का होता था जो आज मात्रा 3% रह गिया आप कलपना करिए इतना billions of dollars आज FDI विदेशों से investment भारत आ रहा है 2011 में पर्शिम बंगाल में 1% जो FDI आता था आज 2022 में भी मात्रा 1% पर्शिम बंगाल का युवा बेरोजगार है और कली हमने जो एक प्रोटेश रेली की कलकता में आप समने देखा होगा आज किस तरह से शिक्षा में राजनीती करन गुआ है और ये स्वामी प्रशाद स्वामी विवेका नंजी की धरती और ये जो है गुरू रविंद्र नाथ तेगोर जी की धरती इसको कलंकित करने का काम पी एमसी और मुंता भी दिनित किया है आज पस्षिम मंगाल का युवा पीएट और जो है डिगरी करने के बाद डिपलोमा करने के बाद वो बेरोजगार रहने को मजबूर है और जब रोजगार के लिए मेरिट निश निकलता है जिन सिख्षों को का उसमें नाम होता ह दो है उनको नोपरी नहीं मिलती जो लोग दिया मिसी के साथ जुड़े हैं उनके कारे करता उनके पालतु घुंडे और उनके जो समर्थक है उनका लिस्ट में नाम आ जाता उनको नोपरी मिलती है अब पस्षिम मंगाल का युवा चुप नहीं रहेगा और विशेश करके नौर्ट बंगाल में तो आप कलपना किजिए यहां पे जो है कोई भी कमिशन, स्कूल कमिशन है ही नहीं यहां तो आज बन करके सब कुछ T.M.C के हिसाब से होता है आने वाले समय में नौर्ट बंगाल के युवा बड़ा अंदोलन को जनम देंगे हम सड़क पे उतरने को मजबूर है अगर यही रवया T.M.C और ममता दिदी का रहा तो नौर्ट बंगाल पहला छेत्र होगा जहां T.M.C को सुन्य करके हम यह दिखाएंगे यह हमारा कसं है यह हमारा व्वादा है और मैं गोर्खा हूं जो बोलता हूं उसको करता हूं जो नई बोलता मैं उसको भी जादा तो लिवा मंत्रजी का नौर्ट बंगाल वठाफंट बंगाल सेγαने में इसे एक के दोरान रांगठानिक बैठक भी होगी तारे करताओं को संभोधित भी करेंगे शिरी गुडी में पबलिक रेली भी होगी और इसके अलाबा भारत के ग्रेय मन्दिय होने के साथ वो यहां की लो एन ओर्डर की सुच्वेशन है और यहां की नौर बंगाल की जन्ता के साथ और यहां पर होने वाले विकास कार्यों की समिक्षा भी करेंगे हम सब जानते हैं राजिलिंग चार इंट्रमेशनल बोडर से लगा हुआ यह इलाका है और जिस तरह से आए दिन माल्डा या सिलीगुडी में जो बं मिल रहे हैं जिस तरह से रोएंगे आस रोज फक्रे जा पारे नहीं छोड़ सके और इस सब लिगा समिक्षा होगी मैं तो बार बार यह मांग करूंगा मश्रिम बंगाल को बजाईए असल में भात्ये जन्ता बाति आंग शिदान्तों की राजनीति करते हैं इस शिदान्त के राजनीति के करने के साथ हमारे साथ यह समस्य यह भी ह आज अगर कॉंग्रेस की राजनीति कम से कम दस बार इस सरकार को मरपास कर चुकी होती है लेकिन हमें जो शिदान्त की राजनीति करते हैं लेकिन मेरा फिर भी आपके मात्यम से भारत के रास्टपति, भरदान मंत्री, ग्रेय मंत्री, सबी वरिष्ट नेताओं से चाहे बी बंगाल की इस्तिती बहुत धानक है यही इस्तिती रहा या तो यह ग्रेटर बंगलादेश बनेगा यह भारत के दूसरा कश्मीर बनेगा इसको बचाना भारत की यह बहुत अनिवादिय है यही आपके मात्यम से बादा वैसे एक प्रस्न का उतर देते हुए मांगे ग्रेय बंगाल में कोई भी व्यक्ति जाता है तो उसको जान गवानी बढ़ती है मैं मजाग में अपने इवामोर्चा के सभी सात्यों को कई बार कहता हूँ यह बंगाल आतो रहो रिटेंट टिकट मत लेने ला भी पैसा थास मत करना बज्जय तो वापस यह वास्तिता है और यह ह में चुम्हें आने वाले समय में आप देखिया इसको ले कर के हम बड़ा आन है करेंगे देज भर में जाएंगे और देज़ बर में जाएंगे बंगाल को बचाने के आप देखिए यह वह उन्य болi है यह पभित्र बुमिये विरों की भूमी इसको कलंग्तित किया है इतना ह जितने जिलो में आएंगे, जितने जिलो में जिलो में जिल्सा हुई है, जहां हमारे कारे करता की मौत हुई है, उन्स सब के बरिवार से मिलने की एक बड़ी योजनापी उपचा करता है। नहीं करनी है, लेकिन मेरा निवेदन है भारत के प्रधान मंत्री से, जब भी दीदी आप से मिले, कृपया पहले आप ये कही है, कि इतनी सारी हत्याएं पश्री मंगाल में क्यों हो रही है, इतनी सारी बच्चियों के साथ बलातकार क्यों हो रहे हैं, इतना करप्शन और कट इतना बारूर और बंदूत की फेक्तरी को आप क्यों जिन्दा कर रही हो, मैं इतना निवेदन जरूर करूँगा, प्रधान मंत्री होने के साथ उनको हर एक से मिलना उनको ये पड़ेगा, कोई मुक्ते मंत्री समय मांगती है, तो साहे दो मना नहीं कर सकते, लेकिन मेला इतन मंगालता आपका जो संगठन है, वो अभी कैसा हालत में आए, क्योंकि और जुन सिंग उसके बाद समित्र खान, उसके पहले संतनु ठाकोर, ये सब किन्तों पुरा अलग टोन से बात कर रहा है, जो कि BJP का संगठन के लिए अच्छा नहीं है, तो आगले जो चुनाओ है ल आने वाले समय में पुरे पस्ति मंगाल में आप देखेंगे, मैं इतना जरूर आपके मात्यम से जना जाओ, भारतिये जनता पार्टी वो एक परिवार की गिंती विशेश की पार्टी नहीं है, ये दुनिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, सबसे बड़ा संगठ से उपर मानता है, ये उसकी कमी है, संगठन की नहीं है, हमारी संगठन पवित्र है, गंगा की तरह अम्रित है, और ये वो संगठन है, हम सिरिफ राजनिती में चुनाव लड़ने या चुनाव जूतने के लिए नहीं है, अन्तो उद्वय का हमारा सपना है, समाज में आखर करकारी जोजना पहुचे, ये हमारा उद्वेश है, और उसी उद्वेश के साथ, हमारे जैसे पताने किते हिवा, पूरा अपना जीवन, निशावर करने संगठन के साथ लगे हुए, अपना काम धंदा सब चून करें, तो ये पवित्र संगठन है, और मैं इतना ही कहूंग हमारे लिए राष्ट्र सर्वोपरी, फिर हमारा संगठन, फिर एक्सवाई लिए पहार में एक से एक दल गठन हो रहे है, इस भी सर्वा ने फिर एक नया दल गठन करते हैं, देमोक्रेशी में इतने भी दल बने, ये उन सब का अधिकार है, मैं सब का स्वागत करूँगा, सब को समान अधिकार भारत के संभिदान ने दिया है, और उसका उपयोग, उसका प्रयोग अवश्य करना चाहिए, मुझे बस एक ही बात की जित्ता होती है, पहार की जनता को ले करके, जो गंबिरता किसी भी पोलिटिकल पार्टिया नेता में होनी चाहिए, वो नहीं है, मैं देखता हूँ, पोलिटिकल पार्टिया बनती है, चुनाओं से पहल है, और च भार्टिय जनता पार्टिया वो पार्टिया है, जो गोर्खाओं के संकल्प को पुड़ा करेगी और जल करेगी, मैं आपसे यही चाहता हूँ, कि आप दिकास के नाम पे छोटे मोटे विशे के नाम से बढ़िये मुझे कोई आपती नहीं, जहां तक गोर्खाओं का सफना है, गोर्खाओं के जो मुद्दे हैं, मैं आपके माध्यम से चाहता हूँ, आप संगठित रही है, क्यूंकि आज तक यही हो रहा है, चाहे केंद्र सरकार हो, चाहे राज्य सरकार हो, तोडो और राज करो, तोडो और राज करो, आज ममता दीदी देखिए, पांच पार्ट बॉर्खाओं के अंदर सोलर बोड बना दिये, और इस तरह से फूट डालो, राज करो, और इल्लीगल तरीके से दारजिलिंग में कब्जा बनाई हुझी है, तो मैं यह चाहता हूँ, यह आप समझिये, हिपोक्रिशी को, और इस से बचना होगा, बॉर्खाओं को न्याय कि अधिन दो करने दो बाद के जनता पाठी कर सकते ही, यह तमाम हम जानते हैं, और कुछ करी नहीं सकता, लेकिन हम सब को एक रहना हुझा अधा, अधा